दिल्ली विदानसबा चोना दियां तरीका दायलान आज हो सकता है आज चोन कमिशन दी बैठक है ते दुपहर बाद प्रेस कॉन्फरेंस कर अधिकार के जानकारे दिती चाह सकती है मीडिया रिपोर्टां दे मतावक उचरदीकारियां दिनाल बैठक विच चोन कमिशन ने इस बारे फैस्टरा ले ले लिया है दिलीदी साब का मुखमंतरी शीला दिक्षोत एक टीवी चानल दिनाल गालबाद दे विच किया के परदेश विच फिर तो किसे पार्टी नुस पस्ट बहुमत नहीं मिलिया था कॉंग्रेस से फिर कुई शक्तिया नो रोकन दे ले आम आदमी पार्टी नो दुबारा समर् वोटरां तो ये अपील भी कर देती कि कॉंग्रेस नो वोट ना देन क्योंकि उसने अपनी हार माल लिए दिखिए शीला दिक्षित जी ने अभी स्पश्ट रूप से बता दिया कि यदि खंडित जनाधार होता है तो वह आम आदमी पार्टी का साथ देगी इससे ये तै हो गया है किस तरह की मैच फिक्सिंग या नूरा कुष्टी पहले से ही तै है ये जीजा शाली का जो रिष्टा निकला हुआ है लोगों ने देख लिया है पहले भी कसमे खाई गई थी बच्चों की कि हम ना साथ लेंगे कॉंग्रेस का ना देंगे फिर भी सा नाव की प्रक्रिया शुरू हो रही है उसके पहले शिला दिक्षित ने ये बयान देकर स्पष्ट कर दिया कि आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस एकी पार्टी के दो पहलू है और कॉंग्रेस की भी टीम है तो ये स्पष्ट रूप से साबित हो गया इसमें लोगों ने अब देखना शुरू कर दिया है इसको तो इससे जादा क्या कहेंगे नई बात नहीं है क्योंकि ये जो नूरा कुष्टी हो रही है सबको पता है कि कॉंग्रेस की बी टीम जिनोंने त्यार की थी उस समय त्यार की थी भारती जंता पार्टी को डेमेज करने के लिए लेकिन डेमेज कर जिए वो कोई और आज कोउंग्रेस की इस कंडें नहीं कर रही है दिल्ली के अंदर देखा जाए तो आज यासा लगता है कोंग्रेस चुनाव में नहीं है कहीं चोत्य पास्चोशन नंबर बे आती है तो मुझे लगता है श्रीला जिने ये कहके अपना कद यूट्यूब ते, सानू फॉलो करो ट्विटर ते, खबरा नाल चुड़े रहो दिन रात.